pankaj tripathi, yami gautam और akshay kumar की नई मूवी OMG 2 थिएटर में रिलीज हो गई है। ऑफ कोर्स आपने इस मूवी के बारे में काफ़ी सुना होगा और अगर आपने इसके बारे में थोड़ा सा भी नहीं सुना तो पता नहीं आप किस दुनिया में रहते हो। अगर आपको नहीं पता तो इस मूवी के टॉपिक और इसकी कंट्रोवर्सी के कारण इसमें से 27 सीन्स को कट या एडिट किया गया था और ऊपर से इसको एडल्ट सर्टिफिकेट मिला है और इतना काफ़ी होता है किसी अच्छी मूवी को डिजास्टर बनाने के लिए। लेकिन क्या OMG 2 के साथ भी ऐसा होगा? तो आई थिंक मेरा आंसर होगा ना। क्यों, वो मैं आगे बताऊंगा। उससे पहले मूवी के ऊपर बात करें तो OMG 2 जिसका रन टाइम करीब करीब ढाई घंटे का है, जो आज के हिसाब से थोड़ी सी लंबी मूवी लगती है, पर मुझे इस मूवी का एक भी सेकंड ऐसा नहीं लगा कि ये मूवी स्ट्रेस्ड होने लगी है, जिसका मेन क्रेडिट जाता है इसकी कमाल की राइटिंग और स्टोरी टेलिंग को। कोई स्पॉयलर्स के बिना अगर मूवी के प्लॉट के बारे में बात करें तो अपने pankaj tripathi का कैरेक्टर कांति शरण मुग्दल, जो एक शिव भक्त है और मंदिर में काम करते हैं, उनका बेटा स्कूल में कुछ हरकतें करते हुए पाया गया और फिर किसी ने उसका वीडियो बनाकर वायरल कर दिया, जिसकी वजह से उसको स्कूल में से रेस्टिकेट कर दिया और इन सब चीज़ों की वजह से वो काफ़ी डिप्रेस्ड रहने लगा है। और फिर अपने कांति भाई डिसाइड करते हैं कि उनके बेटे को न्याय मिलना चाहिए, जिसके लिए वो कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाते हैं। और मूवी के बारे में मैं ज़्यादा कुछ तो नहीं बताऊंगा, इसलिए आगे की कहानी आपको मूवी देख के ही पता चलेगी। अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो तीनों लीड कास्ट ने क्या कमाल का परफॉर्मेंस दिया है और pankaj tripathi के लिए तो रिस्पेक्ट और बढ़ गई है। उनके जो वन लाइनर्स और उनकी डायलॉग डिलीवरी थी वो काफ़ी अच्छे से वर्क कर रही थी और yami gautam ने भी एज अ लॉयर काफ़ी बढ़िया काम किया है। अब बात करें akshay kumar की तो उनका रोल उतना कुछ बड़ा नहीं था, इनफैक्ट उसे एक एक्सटेंडेड केमियो के जैसे भी काउंट कर सकते हैं, मगर उनकी प्रेजेंस एज अ शिवदूत और एज अ शिव जो आप कंसिडर करो वो काफ़ी पावरफुल थी। जब जब वो स्क्रीन पर आते थे एक सेंस ऑफ रिलीफ फील होती थी कि हाँ अब ये आ गए हैं तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। उनकी लाइंस भी काफ़ी मीनिंगफुल थी और जिस तरीके से वो उन लाइंस को डिलीवर कर रहे थे सोने पे सुहागा था। और हाँ, इंटरवल से जस्ट पहले उनका एक सीन आता है, भाई साहब वो क्या तगड़ा सीन था, एकदम गूसबम्प्स मोमेंट था। मैं पर्सनली यहाँ पर तारीफ करना चाहता हूँ OMG 2 के राइटर और डायरेक्टर अमित राय की, क्योंकि इतने सेंसिटिव टॉपिक को इतनी अच्छी लैंग्वेज और इतने अच्छे तरीके से दिखाया है और इन सब चीज़ों की वजह से OMG 2 एक काफ़ी अच्छी मूवी निकल कर आई है इतने सारे सीन्स कट करने के बाद भी। लेकिन यहाँ पर आयरन ये है कि इस मूवी का मेन मैसेज टीन्स को सेक्स एजुकेशन से अवेयर करना था और वही लोग ये मूवी देख नहीं सकते।
और हाँ, शायद पेरेंट्स के साथ ये मूवी देखना थोड़ा ऑकवर्ड भी हो सकता है। It totally depends on your parents. खैर नेगेटिव्स की बात करें तो वैसे मेरे लिए कुछ ज़्यादा नेगेटिव नहीं था इस मूवी में, मगर मूवी में कुछ सीन्स OMG 1 के सीन्स को रिलेट करके दिखाने की कोशिश की है जो मेरे ख्याल से उतना अच्छे से पुल ऑफ नहीं कर पाया। मतलब कि OMG 1 में वो सीन्स OMG 2 से बेटर थे। और हाँ, कुछ सीन्स में डायलॉग्स और एक्टर के लिप्स मैच नहीं कर रहे थे। ऑब्वियसली ये डायलॉग्स बाद में चेंज किए गए थे इसीलिए। एंड हाँ, फाइनली मुझे गदर 2 या OMG 2 में से कोई एक चुनना हो तो मैं डेफिनेटली OMG 2 को ही पसंद करूँगा। खैर ये तो था मेरा ओपिनियन OMG 2 को लेकर। आप अपने थॉट्स बताएं कि आप गदर 2 देखने जाएंगे या फिर OMG 2, और अगर आपने देख लिए तो आपको इनमें से कौन सी मूवी अच्छी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा और थोड़ा सा भी पसंद आया तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और हाँ, इसी के साथ हमने गदर 2 के ऊपर भी बात की है। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा तो यहीं कहीं लिंक होगी, आप जाकर देख लीजिएगा। और हमारा चैनल filmyvert को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.